नमस्कार दोस्तों, आज हम फिर हाजिर हुए हैं एक और बहुत ही महत्पून टॉपिक को लेकर GST में दोस्तों मैंने एक GST, हैपी GST सीरीज करके एक सीरीज निकाली है जिसमें मैं उसके 17 एडिशन्स पब्लिश कर चुका हूँ सत्रमें एडिशन में मैंने एक स्पेसिफिक इशू कवर किया जिसमें जो GST से जो मेल आई है सभी टेक्सपेर्स को जिनका भी टरन ओवर, एग्रिगेट टरन ओवर पांच करोड से उपर है उससे related हमने एक 8 सवाल बनाए, 8 questions बनाए और उनके जवाद दिये वो सीरीज मैं publish कर चुका हूँ आज ही, आज 14 अगस्त को तो मुझे लगा एक वीडियो भी बनाना चाहिए हमारे व्यूवर्स के लिए ताकि हम face to face उसके बारे में भी बात कर सके और आपको बता सके कि उस मेल के उपर क्या मेल क्या है और उस पर क्या action लेना है सबसे पहले तो मैं आपको बता दू कि जिन भी tax payers का aggregate turnover financial year 19-20 का GSTN ने calculate किया 5 करोड रुपे सिरफ उनी tax payers को ये मेल आई है पहला सवाल ये तो aggregate turnover क्या होती है aggregate turnover में सभी taxable supplies जुड़ती है, exempt supplies जुड़ती है आपकी export supplies जुड़ती है, उसके अलावा जो भी distinct persons के बीच में जो भी आप एक state से दूसरे state पे stock transfer बगारा करते है under the same pan, computed all India basis पे होती है, वो सारी जुड़ती है इसमें exclude किया जाता है tax sources, CGST, IGST, CES, SDST ये जो भी tax हैं ये आप सब exclude करते हैं aggregate turnover में अगला सवाल ही आता है, इस mail का purpose क्या है, इस mail का purpose जो है ये determine करना है कि आपकी aggregate turnover financial year 19-20 में क्या थी और उसके basis पे ये determine करना है कि आपकी tax returns की frequency, बाकी सारे संबंदित provision क्या रहेंगे क्या ये mail एक notice है या mail communication है, मेरा जवाब ये है दोस्तो क्योंकि ये mail GSTN के दौरा बेज़े है ये ना कि GST department के दौरा ना ही इसके उपर कोई DIN है document identification number है, तो ये merely एक data collection tool है data mining tool है मैं कहूंगा और ये notice नहीं है, merely a communication है और www.gst.gov.in से आई है तो इस mail को हम notice नहीं consider करेंगे, communication consider करेंगे इस mail में aggregate turnover कैसे compute की गई है तो उन्होंने बताया कि भी आपके जितने भी registration हैं एक PAN पे, 19-20 में उनकी जितनी भी turnover थी हम सब ने, हमने उस सारे 3Bs को जोड़कर aggregate turnover calculate कर लिया जिनके 3Bs file नहीं हुए है, तो हमने क्या किया है कि जिन 3Bs जो file हुए है, उनके basis पे, हमने जो 3Bs file नहीं हुए है उनकी turnover अपने आप extrapolate कर ली और aggregate turnover कर ली माल लिजे, आपने 6 मेने का 3B file किया, 6 मेने का नहीं किया तो जिन 6 मेने के 3B आपने file किया, उनके basis पे आपने average turnover निकाला और बाकी 6 मेने की turnover भी assume कर ली कि उतनी ही होगी और aggregate turnover आप भी determine कर ली क्या हमें इस mail का reply करना है, करना है तो किन किन circumstances में करना है देखिए दोस्तों, अगर mail का reply तो आपको करना है, जरूर करना है लेकिन अगर, माल लिजे, मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आपका aggregate turnover GSTN के दौरा जो compute है, वो 5 करोड रुपे का है, लेकिन आपका actual turnover 5 करोड से less है, तो आपको mail करना है otherwise mail का reply, mail का reply नहीं करना है अगर आपकी turnover, GSTN के दौरा compute turnover 5 करोड से अधिक है और आपकी actual turnover 5 करोड से कम है, तो आपको इस mail का reply करना है, otherwise नहीं करना है अब इसके possible reasons क्या हो सकते हैं, कि GSTN के दौरा तो 5 करोड से अधिक compute की जा रही है, आपकी financial year 19-20 की turnover और आपकी actual turnover कम है इसका पहला कारण तो यह हो सकता है, कि जो 3B आपने फाइल नहीं किये और जिनको turnover इन्होंने average पर ले लिया उन 3B's में हो सकता है, आपकी turnover actually कम हो या ना हो, और जिसके basis पे आपकी turnover 5 करोड से सक्सीड ना करें, या फिर दूसरा कारण हो सकता है, कि जब कर आपने सारे 3B फाइल कर दे तो 19-20 में जो 3B आपने फाइल की हैं, उसमें turnover जो है, वो 18-19 की जोड के फाइल की है, भी April 17 से, April 19 से, September 19 तक की 3B में तो आप सारी turnover 18-19 की दिखाई सकते थे और इवन बाद भी दिखा सकते हैं, आउटवर सप्लाई तो आप additional सप्लाई डेकलेर करी सकते हैं, तो 19-20 के 3B में आपने 18-19 की 3B की supplies भी डेकलेर की थे, जिससे कि आपका 19-20 की actual turnover जो कि नहीं है, वो जादा नदर आ रहा था, वही GSTN ने auto-populate किया, उसका कारण एक और हो सकता है कि आपका 19-20 का जो है, वो incorrect turnover डेकलेर हुआ हो, उसको आपने 20-21 में correct करना हो, या annual return में correct करना हो, तो इन कारणों की वज़े से यह हो सकता है कि आपका turnover कम हो, और GSTN ने compute किया 5 क्रोड से अधिक और आपका 5 क्रोड से अगर आपको mail receive नहीं हुई है, तो भी क्या आपको इसका grievance submit करना है, क्या इसके उपर reply करना है, answer is yes, अगर इन्होंने mail किये सिरफ उन taxpayers को जिनके aggregate turnover financial year में 19-20 में 5 क्रोड से अधिक थी, और आपको mail नहीं आई, और आपको लगता है कि आपने जो determine किया, आपकी turnover actually 5 क्रोड से अधिक है, तो आपको grievance portal में जाकर, self-service portal में जाकर इसका reply करना पड़ेगा दोस्तों, उसके कारण क्या हो सकते है कि जो 3B आपने file नहीं किये और इन्होंने autopopulate करके कम की turnover बनाई, तो उसकता है उन 3B में turnover आपकी बहुत जादा रही हो, जो की इनके पास data ही नहीं है, इनके पास तो पिछले 6 मिने का data है, जो आपने file की अगले 6 मिने की जो file नहीं किया, उनका data ही नहीं है, तो उस case में इन्होंने 5 क्रोड से कम बनाया या फिर उल्टा कर दीजे जो पिछले वाले सवाल में हमने लिया था, कि भी आपका financial year 1819 का जो data है, वो 1920 में report हुआ, अब 1819 का हमने 1920 में less report कर दिया, मतलब 1819 का जो reporting थी, reduce करनी थी supply, वो हमने 1920 में reduce कर दी, लेकिन हमारी actual supply 1920 की तो जाधा थी, तो वो auto compute ही नहीं हुई, GSTN क के द्वारा, या फिर आपने 1920 की supply incorrect declare कर दी, कम declare कर दी, जो कि आपने 2021 की supply में से declare करनी थी, 3B's में declare करनी थी, और या अगर आपको नहीं भी mail आईए, और आपका 5 करोड से अधिक supplies है, financial year aggregate turnover है, आपकी financial year 1920 में, तो आपको इसको self-service portal पे जाकर, grievance raise करके इसका reply करना चाहिए, reply कहा करना चाहिए, मैंने आपको बता दिया, grievance raise करके, self-service portal पे reply करें, और 500 characters का ही reply करें, और आप साथ ही साथ ये भी ध्यान रखेगा कि उनी, उसी mail में एक format दिया गया, उसी format में आप reply करें, नहीं तो दिक्कत हो जाएगी, ठीक है जी, उसके बाद आखरी सवाल कि अगर इनकी different बन जाएगी, late fee different हो जाएगी, ब्याज different हो जाएगा, आपकी turnover जो है, वो जादा थी और इन्होंने कम report की है, तो future में अगर proper officer इसको assess करेगा, तो additional fee लिए भी कर सकता है, तो ये discrepancy आपकी चलती रहेगी, अगर आप इसके reply को properly submit नहीं करते हैं, मैं आशा करता हू continuously, वो happy GST, हम हकते में तीन दिन ये series publish करते हैं, कर GST में different aspects को, छोटे-छोटे aspects को लेकर उनके ओपर brief discussion करते हैं, thank you very much for watching.